चलिए रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिया गया है। अब ये बताइए कि आप लोग को मेरा स्क्रीन दिख रहा है कि नहीं? स्क्रीन दिख रहा है अभी?
No sir.
No.
अभी?
Yes sir.
हाँ, Okay चलिए।
Yes sir.
तो पहले तो जानकारी ये लिया जाए कि आज हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं। तो आज हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं टेंथ Chapter 9th Grade का मैथ्स का, जिसको जो है सर्कल्स के ऊपर में, मतलब इसको हिंदी में बोलते हैं वृत्त। तो अभी आप लोग को इस, इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें जो मतलब इसका कि हमको हिंदी नहीं आता रहेगा, तो हम या आप भूल गए, ऐसा नहीं कि हमको नहीं आता था, जब पढ़ाई करते तभी आता था, अभी नहीं आता है, कोई भूल गए शायद। तो वहाँ पे आप लोग बताएँगे कि उसको कैसे उसको ट्रांसलेट करना, उसका हिंदी में क्या होता है मतलब। तो चलिए, तो बेसिकली चैप्टर है Circle, ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं वृत्त। अभी बोलिए कि स्पेलिंग हम ठीक लिखे या नहीं, ऐसे ही लिखते ना वृत्त, नहीं?
Yes sir.
Okay चलिए, तो कोई बात नहीं, आप लोग जानते हैं कैसे लिखना है। आ, हम Circle का स्पेलिंग ठीक ही ठाक लिख लिए हैं तो काम चल जाएगा अभी। तो अभी देखिए, पहला चीज ये है जानने का कि, अ, आप लोग को ये चीज पता नहीं हम बोले कि नहीं बोले हैं, कि जब भी हम लोग कुछ पढ़ाई करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, कोशिश की अच्छा ये वाली चीज को सीख लेते हैं, जान लेते हैं और इससे जो है ये हमारे काम आएगा। लेकिन वैसे मत सोचिए, हमेशा जब पढ़ाई करते हैं ना तो सोचिए कि अच्छा ये जो चीज पढ़ रहे हैं इसको हम रियल लाइफ में कहाँ पे देखते हैं। मान लीजिए हम लोग, हम लोग पढ़े ज्योमेट्री में पढ़े कि भाई ऐसा ट्रायंगल, तो हमेशा सोचिए कि ये जो ट्रायंगल है या त्रिभुज है, इसका जरूरत हमको कहाँ पे पड़ा था, कहाँ पे हम लास्ट देखे थे। डे टू डे लाइफ में हमको अपने आसपास में क्या दिखता है, रेक्टेंगल देखे, आयत देखे, तो ये इसका जरूरत कहाँ पड़ता है, कहाँ कहाँ पे दिखा, ये कितना, अ, फ्रीक्वेंटली इसे पाला पड़ता है, या क्या इसका एग्जाम्पल है। मतलब ट्राई टू रिलेट कि आपके आसपास में जो चीजें हैं उससे क्या संबंध है उसका, ठीक है। तो आज हम लोग जो है हम Circle की बात कर रहे हैं, ऐसा चीज। अब Circle की अगर बात करेंगे तो इससे ज्यादा कॉमन चीज हमारी लाइफ में है ही नहीं।
मम्मी रोटी बनाती है, सर्कल जैसा दिखता है। जिस बर्तन के ऊपर बेल रोटी का आटा को बेलते हैं रोटी बनाने के लिए, वो भी सर्कल होता है। ट्रेन का चक्का सर्कल, साइकिल का चक्का सर्कल, फैन जो घूम रहा होता है उसको ध्यान से देखें तो वो भी सर्कल जैसा दिखता है, राइट? तो कॉइन्स जितना देखते हैं, सिक्का जितना होता है सब सर्कल। तो बेसिकली सर्कल जो हम सीख रहे हैं, ये इसका डेली कुछ ना कुछ यूज है, आसपास में हमको दिखता है। तो अब इसको समझते हैं कि इसका, इसके बारे में हम क्या जानते हैं और इसको, आ, आ, इसका क्या क्या खासियत होता है, क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है। तो चलिए देखा जाए इसको। तब अगर सर्कल, एक सर्कल ड्रॉ करना हो तो कैसे ड्रॉ करेंगे पता है आप लोग को? मतलब मेरे जैसा नहीं, अगर अच्छा वाला सर्कल ड्रॉ करना हो, अगर परफेक्ट सर्कल ड्रॉ करना हो तो कैसे करेंगे? सुप्रिया, अंशु?
सर प्रकार से।
प्रकार से। तो प्रकार जो है उसको बोलते हैं अंग्रेजी में कंपास, डिवाइडर या कंपास, जो ऐसा इस शेप का रहता है, राइट?
डिवाइडर।
एक एक दो डंडी होती है, एक इधर लोहे का रहता है और यहाँ पे आप लोग ऐसे पेंसिल फंसाने के लिए बना रहता है, है ना? ये आप पेंसिल फंसाते हैं इसमें यहाँ पे और यहाँ से टाइट करके और इस पॉइंट के हिसाब से इसको, अ, गोल घुमाते हैं, राइट? प्रकार मतलब यही बोल रहे हैं ना? तो प्रिया और अंशु बताइए भाई,
Yes sir.
इसको, इसको प्रकार ही बोलते हैं ना, हिंदी में प्रकार बोलते हैं, राइट? हाँ, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं कंपास, जिसका यूज होता है सर्कल ड्रॉ करने के लिए। तो अब देखने का चीज क्या है कि देखिए कि अगर हम इसको कंपास बोल रहे हैं, ये ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है बट ठीक है, we will manage with this. तो इसमें देखेंगे कि ये जो, अम, ये जो यहाँ से यहाँ तक का दूरी है, मतलब ये वाला जो सुई है और ये जो पेंसिल को जो आप इसमें फिक्स करते हैं, you can always expand it, मतलब इसको आप बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं, ये वाला पोर्शन को फिक्स करते हैं, मतलब चाहे तो इसमें एकदम, अ, आ, क्या बोलते हैं इसको, आ, पेज में एकदम उसको गड्ढा खोद करके एकदम फंसा सकते हैं उसमें। उसके बाद इस पेंसिल को ऐसे गोल गोल घुमाते हैं ऐसे, and that is how it draws the circle. तो इस पे ध्यान देने का सिर्फ सिर्फ ये है कि ये जो जगह है जहाँ पे कि आप ये कंपास का नीडल को, सुई को फिक्स किए हैं, और जब इसको गोल घुमाते हैं तो this makes this circle. तो अब Circle को देखते हैं ध्यान से। ये हो गया आपका Circle या वृत्त, इसमें हो गया आपका ये जो जगह था जहां पे कि आप उसको कंपास का, चलो तो ठीक है, आप लोग सुन पा रहे ठीक से हमको?
सर।
हाँ बोलिए बेटा।
सर अब हम मतलब जा रहे हैं, ट्यूशन जाना है हमको, इसलिए अब नहीं पढ़ पाएंगे।
अच्छा ओके ठीक है, तो क्या दोनों जा रहे हैं, एक जा रहे हैं?
नहीं सर, हम जा रहे हैं सिर्फ।
अच्छा ठीक है, आप जा रहे हैं तो खाली वही होगा कि अभी हम बत, जो भी बताएंगे उसका वीडियो डालेंगे इसमें यूट्यूब में, तो देख लीजिएगा, ठीक है। जब भी कोई क्लास मिस हो या नहीं ज्वाइन कर पाए तो वीडियो देख करके समझिएगा, और अगर कुछ डाउट हो तो हमसे पूछ लीजिएगा, ठीक है?
Okay sir.
ठीक है, चलिए ओके। तो तो सुप्रिया कंटिन्यू करें?
Yes sir.
Okay, तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, ये Circle ड्रॉ कर रहे थे। मतलब कैसे किए हम लोग कि हम लोग का जो कंपास था या प्रकार था जो भी बोलिए उसको, उसका जो नीडल था, जो लोहे वाला पोर्शन था, यहाँ पे हम लोग पेंसिल ला रहे थे। देखिए मैं ड्राइंग का स्किल उतना अच्छा नहीं है, आप लोग हमसे अच्छा ड्रॉ कर सकते हैं, तो हम काम चलाओ ड्राइंग कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए ये आपका था नीडल और ये है आपका पेंसिल। इस जो ये जो नीडल था, मतलब ये जो इसका लोहे का जो था, उसको यहाँ पे आपने Circle पे, सॉरी इस जगह पे जहाँ पे डॉट है यहाँ पे फिक्स कर दिया, और फिर इसको आपने घुमाया ऐसे, तो बन गया Circle. ध्यान देने का चीज क्या है कि ये जो सेंटर, जो पॉइंट है जहां पे आपने नीडल रखा था, इसको सेंटर बोलते हैं, या इसको हिंदी में बोलते हैं केंद्र। और और दूसरा चीज क्या है कि इस केंद्र से जो आपने ड्रॉ किया है Circle, हर एक point on this circle is equidistant, मतलब हर एक केंद्र से हर एक इस आ, क्या बोलते हैं Circle पे स्थित कोई भी बिंदु का दूरी बिल्कुल बराबर होता है। मतलब यहां से यहां तक का दूरी, यहां से यहां तक का दूरी, यहां से यहां तक का दूरी, ये सारा बराबर रहेगा। ओके, हेलो अंकित।
Hello sir.
तो इस हाँ, तो हम लोग Circle की बात कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने जस्ट स्टार्ट ही किया अंकित। तो बेसिकली आ, हम लोग ये अभी देखिए कि भाई हम लोग कैसे कंपास का यूज करते हैं Circle ड्रॉ करने के लिए, और Circle या वृत्त जो है उसका हमारे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, चाहे वो चक्का हो, चाहे वो पंखा चल रहा हो, चाहे वो सिक्का हो, चाहे <clears throat> चाहे हम लोग जो अ, मम्मी रोटी बनाती है वो हो, या रोटी बनाने जिस इस बर्तन के ऊपर रख के रोटी बनाते हैं वो हो, या कोई तवा हो, स-, सारा चीज जो हम लोग यूज करते हैं घर में अपने आसपास में, बहुत सारा चीज जो है वो Circle के शेप का होता है या वृत्त के शेप का होता है। तो ये हमारे लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है। तो, अ, इसमें जो है what we were trying to learn कि जब आप Circle की बात करते हैं तो Circle कैसे ड्रॉ कर, ड्रॉ करना है, अगर, अगर आपको Circle बनाना है अगर, तो हम लोग यूज करते हैं जो, अ, इक्विपमेंट, उसको बोलते हैं कंपास या हिंदी में प्रकार शायद से। तो ये जो लोहे का सिरा है इसको आप लोग कहीं कई जगह पे फिक्स कर देते हैं और इस पेंसिल को ऐसे घुमाते हैं। तो ये लोहे का सिरा यहाँ पे गया इस, इस बिंदु पे जो जहाँ पे अभी हम डार्क कर रहे हैं वहां पे, और ये ऐसे पेंसिल घुमाते हैं तो ये वृत्त बन जाता है। इसका खासियत क्या है कि ये जो सिरा जहाँ पे आप लोहे का रखे थे उसको बोलते हैं केंद्र या centre, centre of the Circle या वृत्त का केंद्र। और जानने का प्रॉपर्टी है कि इस केंद्र से वृत्त के किसी भी हिस्से पर, मतलब किसी भी पॉइंट को, को अगर जोड़ेंगे तो उसका दूरी जो है, इसका लंबाई हमेशा बराबर होता है। और इसको हिंदी में बोलते हैं त्रिज्या, अंग्रेजी में बोलते हैं रेडियस। यानी कि वृत्त के केंद्र से परिधि के बीच का दूरी जो है हमेशा बराबर होता है, and that is called radius और हिंदी में त्रिज्या, है ना। तो अभी तक हम लोग सिर्फ जाने हैं कि वृत्त क्या है, वृत्त के केंद्र से वृत्त का केंद्र क्या है, परिधि तो खैर सब जानते हैं, परिधि या, या मतलब उसका त्रिज्या क्या होता है। अभी तक में कोई दिक्कत, कंफ्यूजन अगर कुछ हुआ है तो बताइए।
No sir.
Okay, तो अब देखिए, मान लीजिए कि यहाँ पे एक वृत्त बना हुआ है, एक पेज है, इस पे वृत्त बना हुआ है ये। तो कोई कहेगा कि भाई वृत्त का अंतः पार्ट, मतलब वृत्त का या Circle का इंटरनल पार्ट, तो ये वाला होगा जो अभी हम कलर कर रहे हैं। कोई कहेगा वृत्त, वृत्त का एक्सटर्नल पार्ट, यानी कि बहिर्पार्ट जिसको बोलते हैं हिंदी में, तो ये ब्लू वाला हो जाएगा, ठीक है। तो ये मतलब ये सब सिर्फ टर्म्स है जो आपको यूज जरूरत पड़ेगा, इसलिए हम जस्ट उसको बोल रहे हैं, ठीक है। इंटरनल एक्सटर्नल पार्ट्स है जो नॉर्मल है, इसमें नया कुछ नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड भी कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ा जाए। अब देखिए, अब आएगा हिंदी और इंग्लिश का लड़ाई थोड़ा सा, कि मान लिया जाए ये आपका एक Circle है, ठीक है, ये आपका सेंटर है। आप क्या किए, परिधि के ऊपर कोई दो बिंदु लिए, P और Q, इसको जोड़ दिए। इस PQ को क्या बोलते हैं, अंग्रेजी में बोलते हैं कॉर्ड। और यहाँ ये PQ जो यहाँ से यहाँ तक है इसको क्या बोलते हैं, ये, ये जो परिमिति के ऊपर अगर PQ को जोड़ेंगे तो that is called arc, और इसको बोलते हैं कॉर्ड। अब हिंदी में क्या बोलते हैं देखिए, देख लेते हैं, आप लोगों को पता है
No sir.
तो देखिए देख लेते हैं इसमें, जब भी समझ नहीं आए तो गूगल का सहारा। Meaning of chord in Hindi, ये बोलता है इसको तार। अम, तार, हम्म, हम्म, तो अच्छा, वृत्त की जीवा, इसको हिंदी में जीवा बुलाते हैं, ठीक है। तो ठीक है, आप ये चैप्टर को एक बार खोलेंगे ना तो पहला दूसरा, पहला दूसरा पेज पे ही दिख जाएगा ये चीज। तो खाली ध्यान देने का बात यह है कि यहाँ पे हम लोग का एक Circle है पी क्यू, सॉरी एक Circle है, एक वृत्त है, उसमें कोई दो पॉइंट ले लिए हम परि-, अ, परिमिति के ऊपर, अ, सॉरी परिधि के ऊपर, को बोलते हैं पी और क्यू मान लीजिए बोल लिया जाए, तो पी और क्यू को ऐसे जोड़ेंगे अगर, तो हिंदी में बोलते हैं वृत्त की जीवा, अंग्रेजी में बोलते हैं chord, chord of a circle, okay.
अगर यही P और Q को आप यहाँ पे नहीं जोड़े और ऐसे देखेंगे इसको, P और Q यहाँ पे ऐसे है, ठीक है, P और Q, इसको बोलते हैं आर्क अंग्रेजी में। अब हिंदी में आ, क्या बोलते हैं वो देख लीजिए, आप लोगों को पता है आर्क। एक्चुअली मतलब ऐसा बोलना नहीं चाहिए, लेकिन देखेंगे कि जैसे जैसे <clears throat> आगे आप लोग बढ़ते जाएंगे, एक्चुअली हिंदी और टर्म थोड़ा ज़्यादा भारी भरकम रहता है। अ, आपको धीरे धीरे जो है ना, और वृत्त का चाप, ठीक है। तो देखिए, आप लोग हैं मेरे साथ, सुन पा रहे हैं ठीक से?
Yes sir.
Okay Okay.
Yes sir.
तो देखिए अभी अभी इसको समझते हैं हिंदी में भी ठीक से। देखिए ये आपका Circle है, इसको वृत्त बोलते हैं, ये केंद्र है, केंद्र से किस परिधि के ऊपर का, तक का कोई भी दूरी जो है बराबर होता है, और इसको बोलते हैं त्रिज्या या अंग्रेजी में रेडियस, ठीक है। अभी हम लोग कुछ और चीज सीखने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हमको इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स करना होगा आगे चल के। मतलब कोई भी कोई भी शेप के बारे में सीखेंगे तो उसका सारा प्रॉपर्टी सीखना पड़ेगा, ताकि उससे रिलेटेड जो भी मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स है उसको हम लोग सॉल्व कर पाए। तो अभी अगर वृत्त की परिधि के ऊपर कोई दो बिंदु लेते हैं P और Q, और या अंग्रेजी में बोले कि Circle का सरकमफ्रेंस या पेरीमीटर के ऊपर दो पॉइंट लिया P and Q, उसको डायरेक्टली एक स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे तो इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं जीवा, वृत्त की जीवा, या हिंदी में बोलते हैं, सॉरी इंग्लिश में बोलते हैं कॉर्ड। और आर्क को क्या बोलते हैं? आर्क को बोलते हैं चाप।
चाप।
हम्म, तो यहां से आता है इसको बोलेंगे चाप, चाप हिंदी में, और इंग्लिश में बोलते हैं आर्क, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे जब भी आप आ, किसी भी Circle पे दो पॉइंट को जोड़ते हैं, दो दो पॉइंट लेते हैं P और Q, ठीक है, जैसे अभी हम लोग लिए हैं, पी और क्यू, ठीक है। मान लीजिए ये पी और क्यू नहीं, बोर हो गया पी और क्यू से, तो दूसरा पी और क्यू लेते हैं और दूसरा ए और बी लेते हैं। चलिए ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, चलिए ए बी बोलते हैं। हम्म। उसको ज्वाइन करने के लिए लाइन जो है स्ट्रेट लाइन एक ही होगा, यानी कि जीवा जो होगा एक ही होगा, कॉर्ड एक ही होगा। क्या कि कभी भी दो पॉइंट को आप जोड़ते हैं तो उससे आप you can make only one line. आप नहीं बोल सकते हैं कि एक दो पॉइंट से मिला करके एक लाइन, दूसरा लाइन, तीसरा लाइन, नहीं, हमेशा दो, कोई भी दो पॉइंट से मिला करके you can make only one line, ठीक है। <clears throat> उसी तरह से किसी भी Circle के, के पेरीमीटर पे अगर दो पॉइंट लेते हैं तो उसको ज्वाइन करके आप एक ही लाइन बना सकते हैं। सो, इसका ये मतलब हुआ कि किसी भी Circle का पेरीमीटर पे जो दो पॉइंट्स हैं उसको ज्वाइन करके you can always have only one chord, एक ही कॉर्ड होगा, एक ही जीवा होगा, ठीक है। अब ये हम क्यों बोल रहे हैं, देखिए अब अगर जीवा है यानी कॉर्ड है तो हम बोल रहे हैं कि एक ही होगा। कोई भी दो पॉइंट ले लीजिए कि भाई ये वाला पॉइंट नहीं, चलो ये पॉइंट और ये पॉइंट सी और डी लेते हैं, कॉर्ड एक ही होगा, ठीक है। लेकिन मजेदार बात यह है कि अगर आप कॉर्ड की बात करें तो एक ही होगा, कोई दो पॉइंट लेकर के, लेकिन आप आर्क की बात कर रहे हैं या चाप की बात कर रहे हैं तो देखिए मान लीजिए आपने ये दो पॉइंट लिया, ए और बी लिया, एक चाप ये है और दूसरा चाप ये भी तो है, सेम, सेम Circle के ऊपर है, सेम पेरीमीटर परिधि के ऊपर है, ठीक है। तो हमेशा जो है आपका आर्क जो है या चाप जो है दो हो सकता है। तो आप कोई भी Circle लेंगे, अगर कोई भी Circle पे आपने दो पॉइंट लिया, मान लिया जाए यहाँ यहाँ लिया, तो उसका कॉर्ड एक होगा लेकिन चाप यानी कि आर्क दो होगा, इधर से इधर, इधर से इधर। मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होगा आपका कि एक आर्क छोटा होगा और एक आर्क बड़ा होगा। आप लोग मेरे साथ हैं या बोर हो रहे हैं?
Yes sir.
है ना? ओके, तो देखेंगे कि अगर दो, कोई भी दो पॉइंट लेंगे, कॉर्ड हमेशा एक ही होगा, उसका लेंथ फिक्स होगा। लेकिन अगर आप आर्क की बात करेंगे या चाप की बात करेंगे तो एक चाप जो है छोटा होगा और दूसरा चाप बड़ा होगा। सेम ही Circle है, सेम ही दो पॉइंट है, लेकिन दो आर्क है यानी दो चाप है और एक छोटा एक बड़ा है। एक ही सिचुएशन होगा जबकि दोनों चाप बराबर होगा। कब? जबकि ये पी और क्यू जो है इस Circle को या इस परिधि को दो बराबर बराबर पार्ट हिस्सों में बांट देता है, ठीक है, और Circle को बना देता है सेमी Circle, वृत्त को बना देता है अर्धवृत्त, है ना। उस केस में ये वाला जो पी क्यू है ये बन जाता है आपका डायमीटर, डायमीटर या व्यास, ठीक है। तो अभी तक देखिए जो भी हम लोग देखे हैं, यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है ना कि है? देखिए
No no sir.
No sir.
Okay, देखिए पहला एक Circle ये है, एक Circle ये है, तो दो साथ साथ देखते समझ में आएगा। इस पे मान लीजिए Circle पे दो बिंदु लिए हम लोग पी और क्यू, ये हो गया कॉर्ड या जीवा, और ये हो गया आर्क या चाप, या इसको उल्टा देखेंगे अगर यहाँ से यहाँ तक लंबा वाला देखेंगे तो ये भी चाप है। तो बेसिकली Circle के ऊपर या वृत्त के ऊपर कोई भी दो परिधि पे तो कोई भी दो पॉइंट लेते हैं अगर, उसको जोड़ने पर दो आर्क बन सकता है, एक छोटा आर्क एक बड़ा आर्क, ठीक है। तो जो छोटा आर्क है, छोटा छोटा आर्क जो है उसको अंग्रेजी में बोलते हैं माइनर आर्क, यहाँ से यहाँ तक जो है इसको माइनर आर्क, ये हो गया मेजर आर्क, ठीक है। हिंदी में इसको देखना पड़ेगा क्या मीनिंग है, स्मॉल आर्क को क्या बोलते हैं, <clears throat> देखते हैं। ऑफ माइनर आर्क, देखते हैं क्या बोलता है ये। हम्म, अच्छा अच्छा, कोई नहीं। तो इसको प्रम, प्र, ना प्रमुख चाप, दो अक्षर चाप और तीन अक्षर, अच्छा अच्छा, प्रमुख चाप और चाप बोलते हैं, ठीक है। तो खैर आप देख लीजिए इसको कैसे, माइनर आर्क डेफिनेशन, ठीक है, ओके। तो देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है कि आप अगर ये Circle में ये दो बिंदु P और Q को जोड़ते हैं, ये वाला को सिर्फ चाप बुला रहे हैं और इसको बोल रहे हैं प्रमुख चाप। तो माइनर और मेजर चाप आर्क बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं आर्क चाप और प्रमुख चाप, ठीक है। तो इतना ही है इसमें। इसमें अभी अभी तक जो बोर हो रहे हैं उसका सोल्यूशन है। अब देखिए ये था आपका P और Q, समझिए कि कहीं पे मतलब एक छोटा सा लाइन है। अब यहाँ पे आपका सेंटर है, ठीक है। एक लाइन को ड्रॉ कीजिए, सेंटर से होके गुजरता है और इस पार से उस पार तक चला जाता है, ठीक है। अब देखिए ये P और Q को, ये PQ एक कॉर्ड है या जीवा है, इसका ये आर्क माइनर आर्क और ये मेजर आर्क, यानी कि चाप और प्रमुख चाप जो है दोनों बराबर है, ठीक है। तो इसको समझने का यह है कि अगर कोई वृत्त हो या Circle हो, उसका माइनर आर्क और मेजर आर्क अगर बराबर हो, ठीक है, माइनर आर्क और मेजर आर्क बराबर हो, या चाप और प्रमुख चाप दोनों लंबाई बराबर ही हो अगर, या दोनों चापों की लंबाई बराबर हो, तो ये ये जो पॉइंट है इसका जीवा जो है इसको दो बराबर बराबर भागों में बांटता है। अब फिर से देखते हैं इसको कि भाई एक Circle है, ये P और Q दो बिंदु है इसके परिधि के ऊपर में। इसका खासियत क्या है कि अगर हम P और Q को जोड़ते हैं तो वो उसका सेंटर से होकर गुजरता है, उसका केंद्र से होकर गुजरता है, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है तो देखेंगे ये वाला चाप या आर्क और ये वाला आर्क, यानी कि दोनों ही आर्क जो है बराबर लंबाई का होता है। यानी कि इस अगर आप P और Q को जोड़ेंगे तो ये P और Q जो है इस Circle को दो बराबर बराबर भागों में बांटता है। और ये PQ जो जीवा जो है इसको हम लोग यहाँ पे व्यास बोल सकते हैं या डायमीटर बोल सकते हैं, ठीक है, ये डायमीटर बोलते हैं, ठीक है। अभी तक का जो भी हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं उसमें कुछ कंफ्यूजन हो, डाउट हो तो बताइए।
नो सर, कोई कंफ्यूजन नहीं अभी।
नो सर।
अच्छा, तो और अगली अगला चीज क्या है कि हम लोग देखे थे क्या शुरू में कि कोई भी वृत्त में उसका सेंटर से परिधि के तक का कोई भी दूरी जो है हमेशा बराबर होता है। यहाँ से लेके यहाँ का दूरी, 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 ये सब हमेशा बराबर होता है। इसको बोलते हैं रेडियस। तो ये जो डायमीटर होता है इसमें देखिए दो दो टुकड़ा है, एक रेडियस ये वाला है और दूसरा रेडियस ये वाला है। तो हमेशा ये चीज ध्यान रखेंगे कि जो डायमीटर होता है, diameter equals to two times of radius, यानी हिंदी में व्यास बराबर दो गुना त्रिज्या। ठीक है, तो ये हो गया आपका अभी तक का जो सीखे हैं। तभी तक हम लोग सीखे हैं वो ये है कि भाई वृत्त क्या होता है, कैसे बनाते हैं, इसका हमारी लाइफ में यूज क्या है, आर्क किसको बोलते हैं, आ, या चाप किसको बोलते हैं, कॉर्ड किसको बोलते हैं, या जीवा किसको बोलते हैं। ठीक है, अब अगर मान लिया जाए कि Circle के ऊपर में दो बिंदु आप लिए पी और क्यू, या ए और बी, चलिए पी और क्यू से बोर हो गए, ठीक है, ए और बी दो बिंदु लिए अगर, तो अगर आपको अगर सिर्फ ऐसे ए बी बोलेंगे ना तो ये कंफ्यूजन हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ए बी यहाँ से यहाँ जोड़ने ये लाइन भी है, कॉर्ड भी है, और ए बी जो है ये आपका Circle के पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे तो ये एक, एक आर्क भी है और ये वाला आर्क भी है, मतलब ये वाला चाप भी है और ये वाला चाप भी है। तो क्या करते हैं, इसको आसान करने के लिए ऐसे करके दिखाते हैं। अगर आप ए बी के ऊपर ऐसे बना देंगे तो भाई लोग होता है कि ये आर्क है, और अगर आप सिर्फ ए बी लिखेंगे तो लोग ये मान लेंगे कि ए और बी दो पॉइंट है, इसको आप जोड़ दिए हैं ऐसे, ये हो गया आपका जीवा। ठीक है, ये आपका मतलब कैसे डिनोट करते हैं वो सिर्फ दिखा रहे हैं। ठीक है, ऑलराइट। हम्म, तो एक और चीज देखते हैं। देखिए यहाँ पे जो ये ये हम्म, थोड़ा क्लियर कर दिया जाए, थोड़ा गंदा दिख रहा है। तो मतलब कॉर्ड को और आर्क को रिप्रेजेंट करना हो, उसका नाम सेम ही होगा लेकिन उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग अलग होगा। ठीक है, कि आप ए बी को जोड़ेंगे तो ए बी लिख देंगे तो लोग समझेगा ये कॉर्ड है या जीवा है, स्ट्रेट लाइन है। और अगर आप ए बी लिखेंगे ऐसे ऐसे करके तो ये आर्क होगा, ठीक है, या चाप होगा। तो ओके, तो सिर्फ इसमें अब देखिए आप कंफ्यूजन ये भी हो सकता है कि भाई ये आर्क कौन सा वाला, ये छोटा वाला या बड़ा वाला, यानी कि नॉर्मल चाप या मेजर चाप, नॉर्मल क्या बोलते हैं, चाप या प्रमुख चाप या माइनर चाप, माइनर आर्क या मेजर आर्क, ठीक है। तो लेकिन अभी के लिए इतना समझिए, सिंपल रखते हैं इसको कि जो है ये ऐसे इसके ऊपर बनाने से ये आर्क को रिप्रेजेंट करता है। हम लोग और भी बाकी सीखेंगे कि कैसे इसका यूज होता है, ठीक है। तो अभी आप एक और चीज सीख लेते हैं before we get into some mathematical problems. अभी तक हम लोग सिर्फ प्रॉपर्टी जान रहे हैं, अभी तक सिर्फ हम लोग टर्म्स को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई कल को कोई आर्क बोल दिया या जीवा बोल दिया या चाप बोल दिया तो हम ऐसे टेंशन नहीं हो जाए कि क्या बोला, ठीक है। अब देखिए ये दो पॉइंट है ए और बी। आर्क हम लोग समझ गए कि भाई ये वाला हो गया माइनर आर्क, ये हो गया मेजर आर्क। ये दोनों लाइन को स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे तो ये हो गया जीवा या कॉर्ड अंग्रेजी में। अब देखिए मान लीजिए आप इसको जोड़ देते हैं, एक पोर्शन ये है सर्कल का और दूसरा पोर्शन ये है सर्कल का, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सेगमेंट्स हिंदी में। This is minor segment, this is major segment. मतलब जैसे था ना कि ये minor arc, minor arc major arc था, तो उसी तरह से ये कॉर्ड और माइनर आर्क के बीच का जो जगह होता है उसको बोलते हैं माइनर सेगमेंट, और कॉर्ड और मेजर आर्क के बीच का दूरी होता है उसको बोलते हैं मेजर सेगमेंट। तो एक काम करते हैं, रुकिए, आप लोग का जो किताब है उसको ही निकाल लेते हैं, क्यों परेशान होना फालतू में। तो देखेंगे इसमें ये है N C E R T, हाँ हिंदी, ओके। तो चलिए देखते हैं।
हाँ ये एक मिनट से दीजिए, हम वही सोच रहे हैं कि बुक ही निकाल लिया जाए ताकि जो है टेंशन नहीं रहे, फिर ट्रांसलेट करने के लिए हम लोग को बार बार ढूंढना नहीं पड़े। ओके ओके, चलिए इसकी ये हम बाद में आगे से हम ढूंढ के रखा करेंगे, आपका हिंदी वाला बुक भी ढूंढ के रखेंगे ताकि उसके लिए परेशान नहीं होना पड़े। बट ठीक है, चलिए अभी हम लोग आते हैं वापस क्लास पे। हम्म, तो हम लोग बात कर रहे थे माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट का, ठीक है। तो माइनर सेगमेंट को बोलते हैं, सेगमेंट का मतलब होता है हिस्सा, तो छोटा हिस्सा और बड़ा हिस्सा बोल सकते हैं, नहीं तो अगर आपको एग्जैक्ट टर्म जानना है, minor segment of circle in Hindi, उसको बोलते हैं क्या? एक तो उदाहरण दे दे भाई। माइनर सेगमेंट को क्या बोलता है, ठीक है। अ, कौन पता कर सकते हैं इसको? आप लोग के ऊपर छोड़ते हैं, अंकित या सुप्रिया, ठीक है, आप लोग पता कर लीजिएगा। अंकित चले गए तो अ, एक बार पता कर लिया बेटा कि माइनर सेगमेंट क्या बोलते हैं। बुक में देखिएगा ना, ये तीसरा चौथा पेज में ही दिख जाएगा, ठीक है।
टेंथ, टेंथ, हाँ।
हाँ सर बोलिए।
हाँ नहीं, हम ये बोल, हम ये बोल रहे थे अंकित कि माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट को हिंदी में क्या बोलते हैं आप देख लीजिए, बुक में मिल जाएगा। अभी इसके पीछे टाइम खराब नहीं करते ढूँढने में, ठीक है। <clears throat>
Okay sir.
तो, आ, हाँ, तो अभी तक हम लोग देखें Circle क्या होता है, आर्क क्या बोलते हैं, कॉर्ड क्या बोलते हैं, यानी जीवा किसको बोलते हैं, चाप किसको बोलते हैं, माइनर मेजर आर्क क्या होता है। और अभी अगला चीज सीखे हम लोग सेगमेंट, कि ये जो माइनर आर्क है या, या जो छोटा चाप है उसको और जी, जीवा के बीच का जो, जो जगह होता है, स्पेस होता है, that is called minor segment, और ये वाला जो है उसको बोलते हैं मेजर सेगमेंट। तो अगर मान लिया जाए आपका जी, आपका अगर जीवा जो,
सर सर मेजर सेगमेंट को दीर्घ वृत्तखंड बोलते हैं।
क्या बोलिए बेटा?
मेजर सेगमेंट को दीर्घ वृत्तखंड बोलते हैं
हाँ हाँ
और माइनर को लघु वृत्तखंड।
हाँ, बस बस बस, ठीक ठीक ठीक। हाँ तो देखिए वृत्त का खंड, खंड मतलब था टुकड़ा, राइट। तो लघु मतलब छोटा, लघु उद्योग, छोटा उद्योग, उसी तरह से लघु मतलब छोटा। तो अगर आपका मान लिया जाए कि ये है Circle और ये वाला ये है आपका चाप, ये है प्रमुख चाप, तो अगर ये जीवा है तो जीवा और लग, जो माइनर आर्क है इसके बीच का जो स्पेस है या एरिया है उसको बोलते हैं लघु वृत्त खंड। ये वृत्त का छोटा टुकड़ा और ये दीर्घ या बड़ा वृत्तखंड या मेजर सेगमेंट। तो ये हो गया। अभी तक हम लोग सीखे हैं कि भाई प्रॉपर्टीज क्या क्या है, क्या आ, कैसे जानना है। इससे रिलेटेड एक चैप्टर है, आप देखेंगे, इससे एक एक्सरसाइज 10.1 होगा, उसमें आपको कुछ कुछ पूछेगा कि भाई अब एक सवाल है यहाँ पे, हम पढ़ते हैं खाली, ठीक है। बोलता है centre of a circle lies in dash of a circle, मतलब centre of a circle, centre of a circle lies मतलब पाया जाता है कहाँ पे, डैश ऑफ द Circle. अब आपका जवाब है वहाँ पे एक्सटीरियर और इंटीरियर, मतलब बाहर और अंदर। कोई भी जानता है कि Circle का जो, का जो वृत्त का जो केंद्र है वृत्त के अंदर वाले हिस्से में पाया जाता है, ना कि बाहर। यहाँ पे केंद्र नहीं होता है, ठीक है। तो वैसे ही आप देख अभ्यंतर, हाँ।
अभ्यंतर।
तो आप इसको जब आ, इसका एक्सरसाइज को करने की कोशिश करेंगे, पाँच छह सवाल है, अपना बुक में निकालिएगा, करने की कोशिश कीजिए, आप कर पाएंगे, आसानी होगा, ठीक है। अब इसे एक और सवाल पढ़ते हैं, राइट ट्रू और फॉल्स, मतलब सही और गलत बताइए। सवाल है, a circle has only finite number of equal chords. अच्छा, अभी एक चीज थोड़ा हम लोग छूट गया, ठीक है, कि अगर आपका ये सर्कल है, इसमें एक कॉर्ड ये है, दूसरा कॉर्ड ये है, तीसरा कॉर्ड ये है, चौथा कॉर्ड ये है, या ऐसे भी नहीं सोचिए, ये कॉर्ड और ये कॉर्ड, ठीक है, पी और क्यू, ये ए और बी, ये दोनों बराबर हो सकता है, ये ये पी और क्यू और ए और बी बराबर हो सकता है? आप लोग से पूछ रहे हैं, ये दोनों बराबर हो सकता है या नहीं हो सकता है?
हो सकता है।
हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आप यहां से पी और क्यू का लंबाई नाप लीजिए, ठीक है, और फिर दूसरा बिंदु पकड़िए और वही लंबाई का कॉर्ड एक और यहाँ पे जहां पे कट करता हो, एक दूसरा कॉर्ड हो गया, यहां से इस तरफ भी काटिए उसी लंबाई पे, ये बन गया। फिर दूसरा बिंदु लीजिए, फिर उसी लंबाई का काट, मतलब आप चाप सॉरी जो प्रकार है वो लेकर के उसके साथ खेलते जाइए, हर एक बिंदु पर उसी लंबाई का जो पी और क्यू का लंबाई था काटते जाइए, जहां जहां पे परिधि पे कट रहा हो अगला बिंदु लीजिए, फिर कीजिए। तो ये मेरा कहना है कि आप जैसे आप बोले कि पी और क्यू ए बी बराबर हो सकता है, क्यों बराबर हो सकता है कि आपने क्या किया, पी और क्यू का लंबाई नाप लिया, यहां से एक, एक प्रकार पे से पी और इस पे रखा, पी पे और क्यू पे इसका लंबाई नाप लिया, उतना बड़ा लेकर के हर एक बिंदु पे आप खेलने लग गए, ये लेके ऐसे खेला इधर, यहाँ पे लेकर के इधर किया, फिर यहाँ लेके किया, इधर किया, और उस पॉइंट को जोड़ते जाइए। तो ये सभी जो है आपका कॉर्ड है या जीवा है। और आप देखें कि एक वृत्त पे कितना भी सारा जीवा बना सकते हैं आप सेम लंबाई का, ठीक है। तो सवाल वही था, इसमें एक्सरसाइज में था सवाल, मतलब ये हम बताए नहीं थे, लेकिन वही I was just trying to explain कि कैसे होगा कि if a a circle has only finite number of equal chords, मतलब सीमित संख्या होती है बरा, बराबर लंबाई के कॉर्ड के जीवा की, तो जवाब होगा
सर समझ नहीं आया।
नहीं आया, ओके, तो ठीक है। अभी देखिए ये सवाल है एक्चुअली जो हम लोग अभी तक पढ़ाई किए हैं उसी में से एक सवाल पूछा है क्या, ठीक है। पहले हम अंग्रेजी में पढ़ते हैं, फिर इसको हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे, ठीक है। और हम दो बार अंग्रेजी में पढ़ेंगे, दो या तीन बार, तो आपको भी आसान लगेगा। बोलता है राइट ट्रू और फॉल्स, मतलब सही और गलत की पहचान करें या बताएँ, ठीक है। A circle has only finite number of chords. A circle has only finite number of chords. अब finite मतलब सीमित, ठीक है। A circle has only finite number of chords. देखिए हम चार बार अगर अंग्रेजी में बोलेंगे सेम क्वेश्चन को ना, आप सुनिएगा ध्यान से, आपको लगेगा कि बहुत जाना पहचाना है। अ Circle मतलब एक, एक वृत्त, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। अ Circle हैज मतलब उसके पास है only finite number of chords. देखिए ये सवाल को लगे कि अरे हम तो, हम लोग तो हिंदी मीडियम का लोग हैं, इतना इंग्लिश मीडियम में क्यों जाएँगे, इसमें कुछ है ही नहीं, ये आसान है एक्चुअली। अब पढ़िए, अ एक Circle हैज ओनली मतलब केवल, फाइनाइट मतलब सीमित, number of chords. A circle has only finite number of chords, ठीक है। अब इसको हिंदी में दो तीन बार पढ़ लिए, अब बोर हो गए होंगे। इसको अ Circle मतलब एक वृत्त, हैज के पास है या हो सकता है, ओनली केवल, फाइनाइट मतलब सीमित, नंबर ऑफ कॉर्ड्स, यानी कि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो एक Circle में सिर्फ सीमित संख्या होती है। आ, फिर से पढ़ते हैं, क्या था, कहीं कुछ मिस तो नहीं कर रहे हैं। ओके, एक चीज मिस हो गया। A circle has only finite number of equal chords था, ओके, मतलब इक्वल मतलब बराबर। <clears throat> A circle has only finite number of equal chords, मतलब एक वृत्त में सीमित संख्या होती है ऑफ इक्वल कॉर्ड्स, मतलब बराबर जीवा की। अब इसको हिंदी वाला सब पढ़ेंगे तो शायद बोलेगा कि सही गलत और की पहचान करें कि एक वृत्त में बराबर लेंथ के या बराबर लंबाई के सीमित जीवा होते हैं। ठीक है, समझ में आया बेटा सुप्रिया? सवाल समझ में आया?
Yes sir.
Okay, तो देखिए ये ये फार्मूला ध्यान रखिएगा, कोई भी सवाल हो नहीं समझ में आया ना तो एकदम भगवान का नाम लीजिए और दो तीन बार पढ़ लीजिए। दो तीन चार बार पढ़ेंगे जब ना, देखिए वो सवाल आसान लगता है, फिर समझ में आने लगता है। तो कभी भी सवाल को एक बार पढ़ के उसको आसान या मुश्किल मत बोलिएगा, सोचिएगा, ठीक है। तो दो चार बार पढ़िएगा तो आसान लगेगा, चाहे वो हिंदी का सवाल हो चाहे अंग्रेजी का, है ना। चलिए तो अब काम पे आते हैं। तो सवाल था कि एक वृत्त में सीमित संख्या होती है बराबर लंबाई के जीवा की, मतलब अगर ये एक जीवा है, इसी लंबाई के जीवा की संख्या जो है इस वृत्त में सीमित होगी, मतलब लिमिटेड होगा, हो सकता है एक हो, दो हो, चार हो, पांच हो, मतलब गिनती फिक्स है, ऐसा बोल रहा है, ठीक है। अब इसको अगर आप ये ड्राइंग देख रहे हैं तो आपको लगे हाँ ठीक ही बोल रहा है, दो तीन होगा बस, यहां तक करिए तो भर गया, है ना, कि अगर ये लंबाई और ये लंबाई और ये लंबाई ये लंबाई बराबर तो हो गया, लगभग भर गया, लेकिन एक्चुअली नहीं। अभी तक आप लोग मेरे साथ हैं Ankit, Supriya?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो इसको थोड़ा सा जो है ना ज्योमेट्री जो है या ज्यामिति, थोड़ा उसमें विजुअलाइज करना पड़ता है, मतलब आपको इसका क्या बोलते हैं, चित्रण करना पड़ेगा। अब मान लिया जाए आपका ये जीवा है, ठीक है, पी और क्यू बोल रहा है, पी और क्यू के लंबाई का सीमित संख्या का जीवा होगा सेम Circle के अंदर, सेम वृत्त के अंदर। क्या करना है अभी, एक चाप निकालिए, पी पे रखिए उसका सुई को और क्यू पे रखिए उसका पेंसिल को, और उसको जाम कर दीजिए कि अब अब बढ़ेगा घटेगा नहीं, ठीक है। <clears throat> अब सुई को थोड़ा हिलाइए, यहां ले आइए, पी पी के बदले ले आइए आप, मान लिया जाए के पे ले आइए, उसी लंबाई का देखिए कहाँ पे काटता है, मान लिया यहाँ पे काटा, ठीक है, और खेलते हैं, एल पे हुआ, इस तरफ भी तो काट सकता है, चलिए एम पे काटा। अब जो है इसको लेके घूमना शुरू कीजिए, के के बदले चलिए अब चले हम ए पे, अगला बिंदु लेते हैं ए, परिधि पे ही हम घूम रहे हैं, ठीक है, अगला बिंदु लेते हैं, सेम लंबाई का चाप से यहाँ काटा और यहाँ भी काटा, ठीक है। अभी फिर चलिए बी, यहाँ काटा, यहाँ भी काटा, ठीक है। आप देखिए कि आप लिटरली इसको पूरा जो है Circle को सी यहाँ काटा, यहाँ भी काटा, इस पे अच्छा खासा ड्राइंग कर सकते हैं आप। एक्चुअली बढ़ते जाएंगे, बढ़ते एक Circle पर के ऊपर कितना, एक, एक Circle के पेरीमीटर के ऊपर कितना बिंदु होता है पता है? सवाल ये है, पता चल भी नहीं पाया कभी।
नो सर।
मेरा उम्र हो गया सैतालीस साल, अभी तक पता नहीं चला है हमको, आगे भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि वो होता है अनगिनत। जैसे तारा कित, आकाश में कितना तारा होता है नहीं गिन पाए ना कोई भी आज तक, वैसे ही एक Circle का पेरीमीटर के ऊपर, परिधि के ऊपर कितना बिंदु होगा, कोई हिसाब किताब नहीं है उसका, है ना, अनगिनत होगा, ठीक है। तो बेसिकली वही, वही होगा कि अगर आप पी और क्यू जो है, अगर आपका जीवा था और इसका यहाँ पे नीडल को रखिए और यहाँ पे पेंसिल को रखिए और चाप, अब, अब हर एक बिंदु पे बढ़ते जा रहे हैं, काटते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, काटते जा रहे हैं, सेम से। आप देखिएगा कि ये हो गया अनगिनत, indefinite number of, you can make indefinite number of chords of same length on the circle. समझ गए? नहीं सुप्रिया अंकित
समझ गए सर।
समझ गए ना? तो हम ये बोलेंगे यार, आज हम लोग थोड़ा स्लो गए, तो इसमें एक अभी तक जितना पढ़ाई हम लोग किए उस पर एक एक्सरसाइज होगा टेन पॉइंट वन, ठीक है।
हाँ।
तो अपना बुक निकालिएगा और दसवां चैप्टर जो होगा उसका पहला एक्सरसाइज जो होगा ना उसको करने की कोशिश कीजिए। देखिए कि अभी तक हम लोग जो भी चीज सीखे हैं, चाहे वो सेगमेंट हो, चाहे वो आर्क हो, चाहे वो कॉर्ड हो, चाहे वो रेडियस हो, चाहे वो डायमीटर हो, उससे रिलेटेड सवाल को पढ़िए। और हो सकता है कि हम कुछ चीज छूट, छूट गया हो अभी तक, अभी तक टेन पॉइंट वन से चैप्टर को करने के लिए हो सकता है कुछ चीज छूट गया हो, कोई बात नहीं। सवाल को निकालिए, सवाल को पढ़िए, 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 एकदम इतना पढ़िए कि सवाल भी आपसे बोर हो जाए और आप भी सवाल से बोर हो जाए, ठीक है। दो तीन बार पढ़िएगा ना, आप देखिएगा कि सवाल जो है आसान लगने लगता है। तो यही फॉर्मूला लगाते हैं और इस चैप्टर को करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर कहीं पे कोई समस्या हुआ तो फिर हमको बताइएगा। तो अभी देखिए बाकी बच्चा लोग जो है इंग्लिश वाला क्लास का बच्चा लोग भी ज्वाइन करने लग गया है, तो हम लोग यहाँ पे मैथ का क्लास को यहीं पे रोकेंगे, है ना।
Hello sir.
लो बेटा, तो अ, विकास एक मिनट रुक जाइए, हम पिछला क्लास को खत्म कर रहे हैं, वहाँ पे अभी मैथ की पढ़ाई हो रही है, उसके बाद हम लोग आ जाएंगे, अ, फिर हम लोग इंग्लिश वाले क्लास पे आ जाएंगे।
ठीक है।
तो अभी तक हम लोग सिर्फ जाने हैं कि भाई कॉर्ड क्या होता है या जीवा क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है या खंड क्या होता है, वृत्तकांत, नो, लघु खंड, लघु वृत्तखंड और क्या दीर्घ वृत्त वृत्तखंड क्या होता है, आर्क क्या होता है, रेडियस क्या होता है, डायमीटर क्या होता है, उस हम लोग सीखे हैं अभी। और अभी आगे का जो इस चैप्टर में आगे जो हम लोग पढ़ाई करेंगे उसमें उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है अ, अम, उससे रिलेटेड जो सवाल होंगे, क्वेश्चन मतलब उसके एंगल से रिलेटेड या उस, उससे उसका और भी बाकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड उसका थ्योरम सीखेंगे और बाकी पढ़ाई हम लोग करेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग इस क्लास को यहीं पे रोक सकते हैं and we will continue with the English class, ठीक है।
Okay sir.
तो आज थोड़ा।